हेलो दोस्तो आज हमारे पास में डेल इंस्पिरोन 73-73 इंटेल कोर i7 लैप्टोप आया है इस लैप्टोप में हिंज की प्रोब्लम आ रही है इसके हिंज और बोड़ी दोनों तूट गए है यह एक 2-in-1 लैप्टोप होता है अगर आप इस लैप्टोप को ऐसे ही तूटे साथ विल्कुल यूज ना करें नहीं तो इसकी टैच स्क्रीन तूट सकती है जिसकी कोश्ट बहुत ज़्यादा होती है अगर आपके पास में डेल 2-in-1 लैप्टोप है और इसमें किसी भी तरह की कोई भी प्रोब्लम आ रही है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं हमारी आप से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइप करें क्योंकि इस तरह के कंटेंट हम आपके लिए बनाते रहते हैं और अगर आपके लैप्टोप में भी इस तरह की समस्या आ रही है तो आप हमें अपने लैप्टोप की वीडियो बना कर इंस्टाग्राम पर भेजें हम आपको जितना संभव हो सकेगा उसका सोलुसन बताएंगे और आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं हम आपको उसका रिपलाई करेंगे जिससे की आपकी समस्या का समधान हो सके सुँआ ठीश नस्चोप हमें कर आपको जया से सकते हैं हमुआ से आपकोई ठीश रहि़ बना कोन सब्सक गषिए जएँ की आपको उसे बताएं kardeşim कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो numer हाइब बुट्रो कर दो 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 कर दो कर दो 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 दोकर के दो करना खाइब दो दो कर दो झाल झाल